Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास सिक्स संस्कृत की बुक का चैप्टर थर्टीन का हिंदी का ट्रांसलेशन। तो विमानयानम रचयाम मतलब विमान यानम एयरप्लेन बनाना। तो इसमें जो बच्चे हैं, जैसे कि बारिश का मौसम होता है तो बोट्स बनाते हैं, इसी तरीके से बच्चे जो हैं वो यहाँ पर विमान एरोप्लेन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब गेम खेल रहे हैं। तो बच्चे आवाज़ लगाते हैं, राघव, माधव, सीते, ललिते, मतलब सारे के सारे बच्चे यहाँ आओ, हम लोग विमान की रचना, हवाई जहाज़ की रचना कर रहे हैं। हम लोग हवाई जहाज़ जो है वो बनाएंगे। हवाई जहाज़ को हम जो नीला गगन है, नीला विपुल, इतना विशाल निर्मल, इतना सुंदर जो आकाश है, इसमें हम लोग अपने विमान को ले जाएंगे, विमान को बनाएंगे। आ जाओ हम सब सब मिल करके विमान बनाएंगे और आकाश की जो है हवाई यात्रा करेंगे। विमान बना करके जो हम एरोप्लेन है, हवाई जहाज़ बनाएंगे, हवाई जहाज़ बना करके नीला विशाल निर्मल इतना बड़ा आकाश है, उसमें हम लोग हवा की हवाई यात्रा करेंगे। फिर आगे ये वाला जो है उन्नत वृक्षम तुंगम भवनम, ये वाला, इसका जो मतलब है कि बहुत ही जो ऊंचे ऊंचे पेड़ हैं, ऊंचे ऊंचे भवन हैं, इतनी जो ऊंची ऊंची चीज़ें हैं, इन सबको पार करके हम लोग आकाश में चलो चलते हैं। बर्फ़ की जो सीढ़ियाँ हैं, मतलब जो पहाड़ हैं, बर्फ़ हर तरफ बिछी हुई है, है ना, इनको भी पार करके हम लोग चंद्रलोक में प्रवेश करते हैं। मतलब हम लोग जो चंद्रमा है ना, उसके पास पहुँच जाते हैं। तो वही बच्चे कह रहे हैं कि आओ हम लोग हवाई जहाज़ बनाते हैं, हवाई जहाज़ से हम लोग पूरे आसमान में घूमने लगेंगे। अब आसमान में घूमेंगे हम लोग, ऊंचे ऊंचे जो पहाड़ हैं, ऊंचे ऊंचे पर्वत, ऊंचे ऊंचे घर, सबको पार करके हम लोग आकाश में चल लेते हैं। और बर्फ़ की जो सीढ़ियाँ हैं, मतलब जो ऊंचे ऊंचे से पहाड़ हैं, पर्वत है जिन पे बर्फ़ बिछी हुई है, इनको भी पार करके चंद्रलोक में प्रवेश कर लेते हैं। मतलब जहाँ पे चंद्रमा रहता है वहाँ पे प्रवेश कर लेते हैं। अब ये जो थर्ड है ये वाला, इसको देखते हैं। फिर बच्चे जो हैं वो आगे कहते हैं कि जो शुक्र है, चंद्रमा है, मतलब शुक्र वो होता है ना, ग्रह होता है, शुक्र ग्रह, चंद्रमा है, गुरु है, इन सारे ग्रहों की अब हम लोग क्या करते हैं, गणना कर लेते हैं। इन सारे ग्रहों की हम लोग गिनती कर लेते हैं। और ये जो विविध बहुत सारे सुंदर से तारे हैं, इन सबको, ये जो तारे हैं ये मोती जैसे दिख रहे हैं, इन सबको हम लोग ले आते हैं और इन जो मोती जैसे ये जो तारे लग रहे हैं, इनकी ला करके हम लोग हार बना लेते हैं, इनकी माला बना लेते हैं। फिर आगे ये वाला जो है फोर्थ वाला, इसमें कहते हैं ये, फिर ये आगे के जो बच्चे हैं ये कहते हैं कि बादलों की जो हम लोग माला लेकर के आएंगे, आकाश की जो सुंदरता लेकर के हम लोग आएंगे, मतलब ये जो माला वगैरह हम लेके आएंगे, ये हम लोग लेकर के ज़मीन पर आते हैं और किसान के जो घर हैं, जो किसान इतने दुखी हैं, उनको ये माला देते हैं, उनको ये खुशियाँ देते हैं और उनके ज़िंदगी को खुशियों से हम लोग सब मिल कर के भर देते हैं।
तो ये जो चैप्टर था, इसमें जो छोटे छोटे बच्चे हैं, वो कहते हैं कि हम लोग हवाई जहाज़ बनाएँगे, हवाई जहाज़ बना करके आसमान में जाएँगे, आसमान में जाके हवाई यात्रा करेंगे, ऊँचे पेड़, पर्वत सबसे ऊपर निकल जाएँगे, चंद्रमा, सूरज, शुक्र सबकी ग्रहों को देखेंगे, तारों की गिनती करेंगे, तारों से माला बनाएँगे, फिर बादलों की माला, आकाश की सुंदरता, सब खूबसूरती लेकर के ज़मीन पर वापस आएँगे और जो किसान दुखी हैं, लोग दुखी हैं, उनको ये ला कर दे देंगे, उनकी ज़िंदगी खुशियों से भर देंगे। तो ये चैप्टर का explanation हमने हिंदी में देख लिया। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, लाइक ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करिए। और हम लोग इसका एक्सरसाइज का सोल्यूशंस जो है वो जल्दी लेके आएँगे, उसको भी ज़रूर देखेगा। Thank you.